नमस्कार मैं पिंटु शिंग्यादो आप सभी का स्वागत करते हैं टेक्निकल धुन्या में दोस्तों आप गूगल मैप्स का इस्तिमाल करते होंगे तो आप अगर सूचिए कि गूगल मैप अगर आपको कहीं भी जाना है चाहे वह 1000 किलोमेटर हो या फिर कितना भी इंडिया में destination पे जाना हो आपको अगर उस location के बारे में put in करते हैं उस location का location तो आपको इजले जो way of trekking है जो आपको जाने का रासता है वह आपको पता चल जाता है तो अब आप सोचिए कि आपको इतनी बड़ी facility दी जाती है और आप जो है Google Map के माध्यम से इस भारत के कई भी कोने म आप वहाँ पर पहुँच सकते हैं और उस डेस्टिनेशन पर पहुँच सकते हैं तो आपके मन में ये सवाल आता होगा कि कोई इतनी बढ़िया फैसलिटी और इतना बढ़ा टेक्निकल चीज आपको प्रफाइट कर रहा है तो आखिरिकार उन में काम करने वाले लोगों को पैसा कहां से मिलता है या फिर कमपनी जो है गूगल मैप्स जो है वो पैसा कैसे कमाता है ऐसे सवाल आपके जहर में जरूर आता होगा जब आप थोड़ा सा अंदर जाके इसके बारे में सोचते हैं तो वहीं आज मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ कि जो गूगल मैप्स होता है वो किस तरीके से पैसा कमाता है उससे पहले में चाहूंगा कि हमारे इस चैनल यानि कि टेक्निकल दुनिया को सब्सक्राइब करकर जरूर जूजन चलिए शुरू करते हैं तो आप सभी को मैं बता दू कि कोई भी चीज आप गूगल पे सर्च करते हैं माली जीए आपने कोई होटल सर्च किया एजूम किजिए कि आपने गूगल पर जाकर एक होटल सर्च किया आप जैसे ही होटल सर्च करते हैं आपको कई सारे होटल के list जा जाते हैं ठीक है तो कई सारे होटल के list जैसे कि आप computer screen पर देख पा रहे होंगे तो कई सारे होटल के list जब आ जाते हैं तो उसमें कई सारे होटल के सामने एक पीला कलर का ads का option बना होगा ads लिखा होगा इसका मतलब भी हुआ कि उस hotel का जो advertisement है वो Google कर रहा है आपको prefer कर रहा है इसका मतलब भी हुआ कि उन hotel वालों से Google जो है वो पैसा लेता है ताकि हम आपके hotels को top position पर लेकर आएंगे और इसी लिए hotel जो होते हैं वो पैसा देते हैं क्योंकि most of the chances होता है कि उनकी ही hotels अगर कोई नहीं अरभाय में search करता है तो उनकी hotels को customer book करें अगर book करते हैं तो इससे hotel कमाएगा और hotel sponsorship या फिर money इसलिए देता है Google Maps को ताकि वो लोगों को suggest कर सके और हमारे hotels के पास पहुँशा सके तो यह होत चीज आप इसके माध्यम से Google Maps कमा सकता है दूसरी चीज होती है कि जब आप Google Maps डालते हैं और कहीं पर जाते हैं तो आपको कोई special special चीजे दिखती है जैसे कि आपने रेलांस पे ट्रोल पंप दिखा होगा या फिर कोई ऐसी बड़ी hotels देखे होंगे बड़े hospitals देखे होंगे तो ये सारे भी जो private चीजे होती है वो भी Google को पैसा देता है Google Maps को कि भाई देखो मेरा तुड़ा सा बोल्ड अंदाज में दिखाना ताकि हमारे के पास लुग जो है पहुँचे तो इस तरीके से एडवेटाइजमेंट के तरीके से जो Google Maps है वो पैसा कमा सकता है तो इसको ध्यानक ना है और आप समझ जाएए कि इस तरीके से Google Maps जो है पैसा कमाता है दूसरी चीज और सबसे मत्तोपूर चीज ये है कि आप सभी जानते हैं कि Google में like Uber हो गया वोला हो गया या फिर कई सारे ओनलाइन खाना खिलाने के जोमेटो हो गया सुगी हो गया तो ये लोग क् करते हैं कि आप जब बूक करते हैं तो आपका लोकेशन वहाँ पर वो कंपनी वाले ट्रेश करते हैं और आपको आसानी से आपके लोकेशन तक उस चीज़ों को पहुचाते हैं तो आप सोच सकते हैं कि जो बड़े बड़े कंपनीयां होती है वो Google Maps को पैसा देती है कि पहुचाओंगा तो आप मुझे क्लियर एक डेटा एक मैप देजिए ताकि मैं वहां से अपनी कस्टमरों को आराम से पहुचा सकूँ तो यह जो बड़ी कंपनीयां होती है वो Google Maps को पैसा देती है ताकि उनको आसानी से कोलिबरेट कर सकें और लोगों की बीच आसानी से को कोलिबरेशन करता है किसी ब्रैंड के साथ Google Map जो होता है वो कोलिबरेट कर लेता है एक्जांपल के तौर पे मैं आपको समझाना चाहूंगा कि जैसे आप मालेजी ओला बुक परते हैं तो आपको नियरबाय में कौन-कौन सी ओला कैब एवलेबल है उनका सारा structure दिखा देत है ठीक है तो दिखाना के मतलब यह हुआ कि अगर ओला का कैब आप एक बूग कर रहे हैं तो बाकी को दिखाने का क्या मतलब है मतलब यह हुआ कि बाकी जब दिखा रहा है तो आपका ज्यादा chances है कि आप ओला को असानी से अपने destination के लिए उसको बूग कर सकें तो इसके ल हैं उनको आप लोगों को सजेस्ट करें ताकि उसको पता चले कि हाँ यहाँ पर अबलेबल है ताकि और भी ज्यादा एक्स्ट्रा बुकिंग आये जिसके चलते उबर कंपनी वहला कंपनी को भी बेनिफीट सो साथ में कंपनी को बेनिफीट जब होगी तो वह गूगल मैप जो है अर्निंग करता है तो दोस्तों मुझे लगा कि आप सभी को बताना चाहिए कि आखिरकार कैसे गूगल मैप जो है वो अर्निंग करता है तो इस तरीके से गूगल मैप बेसिकली अर्निंग करता है और इसका सहारा लेकर वो काफी अच्छा पैसा भी कमाता है अगर वी description बनीक देता हूं, वहां से जाएगर आप मुझे follow कर सकते हैं, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्तुर।